चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी दोस्तों का Layer three Education में। देखिए हम लोगों ने अभी आपका TRIGONOMETRY का क्लास नंबर वन किया था, जिसमें हम लोगों ने पूरा बेसिक समझा था, है ना। बेसिक में हम लोगों ने क्लियर किया था कि किस तरीके से सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ी थी कि TRIGONOMETRY में क्या क्या होता है, किस तरीके से पूछे जाते हैं। साथ ही साथ हम लोगों ने आपके दस क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट कर लिए थे। आज जो हम लोग करेंगे वो है आप लोगों की क्लास नंबर टू, और उसमें हम लोग जो है आगे के क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे दोस्तों। ठीक है, क्लास नंबर टू में आगे के जो क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए थे, आगे के क्वेश्चन हम लोग यहाँ से कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, इसको देखिएगा, पढ़िएगा क्या लिखा हुआ है। तो लिखा हुआ है दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन में कि थ्री टेन थीटा बराबर फोर हो, तो फिर लिखा हुआ है अंडर रूट में अंडर रूट में वन प्लस साइन थीटा और अपॉन में वन माइनस साइन थीटा बराबर क्या होगा, ये आप लोगों को बताना है, है ना। क्या इसका आंसर यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है, इसके लिए मैं आपको थोड़ा समय भी दूंगा। जितने भी दोस्त देख रहे हैं कोशिश करिएगा कि आप लोग पेन कॉपी लेकर के व्यवस्थित तरीके से इसको ट्राई करेंगे, है ना, कि कैसे आप लोगों का आंसर यहाँ पर बन रहा है। ठीक है, हम लोगों ने जो चीजें देखी थी, अभी हम लोग जो क्वेश्चन कर रहे हैं रेशियो पर बेस्ड कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद हम लोग इस क्लास के बाद हम लोग टेबल बनाना भी सीखेंगे, है ना, कि आप लोगों की जो टेबल है, है ना, TRIGONOMETRY में कि साइन थीटा का जीरो डिग्री पे कितना मान होता है, तीस डिग्री पे कितना मान होता है, पैंतालीस डिग्री पे कितना मान होता है, साठ डिग्री पे कितना मान होता है, नब्बे डिग्री पे कितना मान होता है, ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे, है ना, इस क्लास के बाद। अगली क्लास जो होगी उसमें हम लोग टेबल टेबल बनाना भी सीखेंगे। <clears throat> अभी तक जो हम लोगों ने सीखा था कि एक आपका आपका जो ट्रायंगल होता है, राइट एंगल ट्रायंगल, उसमें हम लोगों ने देखा था कि इसको जो है परपेंडिकुलर या हम लोग कर्ण बोलते हैं, है ना, हाइपोटेनियस या कर्ण, इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर या लंब, और इसको बोलते हैं आधार। और हम लोगों ने सीखा था, है ना, कि लाल बटे कक्का में इनके मान होते हैं, लाल बटे कक्का में इनके मान होते हैं। जैसे ये साइन का मान हो गया लंब बटे कर्ण, फिर कोस का मान हो गया आधार बटे कर्ण, और टेन का जो मान हो गया वो लंब बटे आधार हो गया। तो यहां से आप लोगों को सबसे पहले मान क्लियर करना होगा। जैसे यहाँ three tan theta is equal to four लिखा हुआ है, तो यहां से क्लियर होगा कि ये जो थ्री है बराबर के उधर चला जाएगा, तो आपके पास मान आता है कि टेन थीटा बराबर टेन थीटा बराबर four upon three. Tan theta क्या आ रहा है आपके पास, फोर अपॉन थ्री आ रहा है। ठीक है, अब यहां से आप लोगों को पता है कि टेन थीटा क्या होता है, है ना, <clears throat> लंब बटे आधार होता है। ठीक है, टेन थीटा क्या होता है, लंब बटे आधार होता है, यानी कि ये आपका ट्रायंगल है ना, उसमें लंब यानी कि ये चार है, ये तीन है, तो कर्ण कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ठीक है, अब अंडर रूट में आपको सोल्व करना है one plus sine theta. Sine theta क्या होता है, अगर आप लाल बटे कक्का में देखें, लाल बटे कक्का में अगर आप देखें तो लंब बटे कर्ण होता है। साइन क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब ये कर्ण ये, यानी कि चार बटे पांच।
फिर अपॉन में वन माइनस साइन थीटा यानी कि वन माइनस साइन थीटा वापस से चार बटे पाँच। आप इसको सोल्व करेंगे दोस्तों, पाँच एकम पाँच और चार नौ बटे पाँच, तो यहाँ बनेगा नौ बटे पाँच, और पाँच एकम पाँच में चार गया तो एक बटे पाँच, पाँच से पाँच खत्म। ये जो नौ है ये आपका अंडर रूट से बाहर आएगा तो बनेगा तीन, यानी कि इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर जो आप लोगों को बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पढ़िएगा, लिखा हुआ है four cot A is equal to three हो तो sine A minus cos A upon में sine A plus cos A is equal to क्या हो जाएगा। ठीक है, ये आप लोगों को सोल्व करना है। अगला क्वेश्चन, ठीक है, देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या इसका आंसर यहां पर बन जाएगा। कोट क्या होता है? टेन का उल्टा होता है, टेन थीटा का उल्टा जो होता है वो कोट थीटा होता है। तो आप लोग बताइएगा क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा। ठीक है, कोशिश करिएगा, आंसर लाइएगा। ठीक है, चलिए बहुत इजी है, बस आपको जो ध्यान रखना है वो है लाल बटे कक्का से आप लोग इसको सोल्व कर सकते हैं। और इनसे क्या होगा, ये बीस पच्चीस क्वेश्चन आप करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस बन जाएगी, है ना, और इस तरीके के क्वेश्चन आप सोल्व कर पाएंगे। ठीक है, ये TRIGONOMETRY में सबसे बेसिक क्वेश्चन यही है, है ना, इन्हीं से हम लोग शुरुआत कर रहे हैं ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए चलिए आ गया होगा आप लोगों का आंसर, बहुत आसान है। देखना यहां से आप देखेंगे तो ये जो फोर यहाँ इंटू में है ये बराबर के उधर जाकर बटे में चला जाएगा, तो आपको पता चलेगा कि कोट ए जो है वो है थ्री अपॉन फोर, है ना। अब यहां से आप ध्यान दीजिएगा कि अगर आप लाल कक्का लाल बटे कक्का में देखें, लाल बटे कक्का में देखें तो ये साइन है ना, ये कोस, ये टेन है ना। अब टेन का उल्टा होता है कोट, कोट हो गया आधार बटे लंब, यानी कि ये अगर आप ट्रायंगल माने तो ये आधार है तीन, तो लंब कितना हो जाएगा चार, तो आपका कर्ण कितना हो जाएगा पांच। अब sine A minus cos A, sine A क्या होता है, लंब बटे कर्ण, यानी कि चार बटे पांच माइनस माइनस आधार बटे कर्ण यानी कि तीन बटे पांच। सेम टू सेम अब प्लस में लेना है, चार बटे पांच प्लस तीन बटे पांच। तो अगर आप एल सी एम ले तो पांच का पांच, चार में से तीन गया तो एक बटे पांच, और इसका एल सी एम ले तो पांच का पांच और चार और तीन करें तो सात बटे पांच। और यहां से अगर आप देखें तो पांच से पांच कट जाएगा, है ना, और आपका बचेगा एक बटे सात, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। ऑप्शन ए जो है वो आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर बन रहा है दोस्तों। बोलो क्लियर है क्या? इस तरीके से आप लोग इसको कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा, क्या लिखा हुआ है पढ़िएगा।
लिखा हुआ है थ्री कोस ए बराबर फाइव साइन ए हो तो five sine A minus three cos A five sine A plus three cos A का मान क्या होगा, ये आप लोगों को बताना है। क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करिएगा आप लोग आंसर लाइएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है। ठीक है, वैसे भी ये जो क्वेश्चन है ये आपका TRIGONOMETRY का कम और रेशियो का ज्यादा है। रेशियो प्रोपोर्शन यानी कि अनुपात समानुपात वाले कॉन्सेप्ट से ये क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, आप यूं भी समझ सकते हैं three x is equal to five y और यहाँ कोस को मान लो x और उसको मान लो y, तो उससे बन जाएगा। मतलब इसमें लंब बटे कर्ण वगैरह की कुछ भी जरूरत नहीं है। ठीक है, कभी कभी ऐसे सीधे क्वेश्चन भी बनते हैं दोस्तों, ठीक है, जिनको आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए देखिएगा क्या आंसर बन रहा है। ठीक है, आप लोग कोशिश जरूर करिएगा, जितने भी दोस्त देख रहे हैं, है ना, वीडियो को रोक करके, है ना, चाहे आप, है ना, पेन कॉपी लेकर के बैठिएगा तो आपको और अच्छे से, अगर आप खुद कर पाएंगे तो कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, है ना। चलिए, तो देखो बड़ा आसान है। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो कोस ए के सामने आ रहा है फाइव, तो आप कोस ए की जो वैल्यू है वो फाइव मान लेंगे। साइन ए के सामने आ रहा है थ्री, तो साइन ए की जो वैल्यू है वो है थ्री, तो आपका यहाँ से कोस ए की वैल्यू पता चल गई फाइव, साइन ए की वैल्यू पता चल गई तीन। बस इसको पुट करना है। अगर आप साइन ए की जगह तीन तीन रख दें, यहाँ तीन रख दें, यहाँ भी तीन रख दे, कोस की जगह फाइव रख दे, यानी कि यहाँ फाइव रख दे और यहाँ भी फाइव रख दे, तो क्या वैल्यू आएगी, तो पाँच तिया पंद्रह माइनस तीन पाँच पंद्रह, है ना, इस तरीके से। ठीक है, कोस के सामने फाइव है ना और साइन के सामने थ्री, ठीक है। फिर यहाँ पाँच तिया पंद्रह है ना, प्लस तीन पाँच पंद्रह, तो पंद्रह माइनस पंद्रह अगर जीरो हो गया तो जीरो के बटे में चाहे कुछ भी हो जाए आपका जीरो ही रहता है, इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो बनेगा जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो आप लोगों का बनेगा वो बिल्कुल सही जवाब बनेगा दोस्तों। ठीक, बहुत सिंपल, बहुत आसान है, बस आपको कुछ नहीं करना था, ये वैल्यू रखना थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलते हैं, आप लोग देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे नजर डालिएगा, क्या लिखा हुआ है पढ़िएगा और आंसर करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है, क्वेश्चन जरूर मैंने हाथ से लिखे हैं, है ना, पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना, समझ में आ रहे होंगे। साइन ए बराबर रूट थ्री बाई टू हो तो साइन ए कोस ए बराबर कितना होगा। अब साइन ए कोस ए के बीच में यहाँ पर डॉट दिख रहा है, इसका मतलब ये इंटू हो रहा है, क्या हो रहा है, इंटू हो रहा है, गुणा हो रहा है। ठीक है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, साइन ए कोस ए का क्या हो रहा है, गुणा हो रहा है दोस्तों, ये आप लोगों को जरूर से ध्यान रखना है। क्लियर है?
चलिए साइन ए की वैल्यू दे रखी है तो आपको बताना है sine A into cos A बराबर क्या होगा। टू अपॉन रूट थ्री होगा, रूट थ्री अपॉन टू होगा, रूट थ्री अपॉन फोर होगा या फोर अपॉन रूट थ्री होगा। ठीक है, चलिए इजी क्वेश्चन है, आप लोग कर लेंगे। देखो सबसे पहले तो हमको ये पता है कि लाल बटे कक्का में सबसे पहले ये लंब बटे कर्ण होता है, मतलब अगर आप राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं तो लंब यानी कि ये रूट तीन है और कर्ण यानी कि ये दो है, तो ये कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। कैसे आया तो आप लोग कर सकते हैं, मैंने बताया था पाइथागोरस प्रमेय से कि कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो कर्ण है दो, दो का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर, ये हमको नहीं पता है अभी, हम एक्स मान रहे हैं, तो एक्स का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर यानी कि रूट तीन का स्क्वायर। तो रूट तीन का स्क्वायर अगर आप करें तो दो से करेंगे चार, लेकिन रूट तीन का स्क्वायर तीन ही होता है, तीन इधर आएगा तो माइनस का यानी कि बचेगा एक, तो एक आ रहा है एक्स स्क्वायर के बराबर, तो एक्स बराबर भी कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब आपसे साइन ए कोस ए पूछ रहा है, तो साइन ए की तो वैल्यू आपको वैसे ही पता है, तो साइन ए की जगह तो आप रूट थ्री बाई टू लिख सकते हैं into cos A. Cos A क्या होता है, लाल बटे कक्का में, लाल बटे कक्का में ये साइन होता है और ये कोस होता है। कोस क्या हो गया, आधार बटे कर्ण। आधार कितना माना है हमने, एक आया है, और कर्ण कितना है, एक बटे दो, तो यहां से आप कर सकते हैं एक बटे दो, तो गुणा करेंगे दो दूनी चार और रूट तीन का रूट तीन, तो रूट तीन बटे चार यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो आप लोगों का बन रहा है वो बिल्कुल सही जवाब बन रहा है मेरे दोस्तों। क्लियर है मामला यहाँ तक? तो बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, आप लोग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, रूट तीन बटे चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है tan theta is equal to four upon three हो तो three sine theta plus two cos theta, three sine theta minus two cos theta. इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करना भी बता दूंगा, बेसिक से करना भी बता देंगे, ठीक है। टेन थीटा क्या होता है, sine theta upon cos theta होता है, ठीक है। तो आप समझ जाइएगा, हाँ ना, और कोशिश करिएगा। Tan theta is equal to four upon three है तो three sine theta plus two cos theta, फिर three sine theta minus two cos theta बराबर क्या होगा। कोशिश करिएगा सारे दोस्त, आंसर लाइएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है मेरे दोस्तों, ठीक है। चलिए ठीक है, तो देखना आप लोग ये ध्यान रखिएगा हमेशा, आपको जो चीज याद रखनी है वो याद रखनी है। टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा अपॉन में कोस थीटा। ऐसा क्यों होता है तो मैंने बताया भी था, लाल बटे कक्का, है ना। तो साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, तो अगर आप साइन बटे थीटा मतलब लंब बटे कर्ण रखते हैं, फिर अपॉन में कोस थीटा यानी कि आधार बटे कर्ण रखते हैं, आधार बटे कर्ण रखते हैं, कर्ण से कर्ण कटता है तो लंब बटे आधार जो होता है, लंब बटे आधार क्या कहलाता है, लंब बटे आधार टेन थीटा कहलाता है, इसलिए हम लोग इसको ऐसा लिखते हैं। तो यहां से पता चल रहा है कि अगर टेन थीटा बराबर साइन अपॉन कोस है, टेन थीटा बराबर sine theta upon cos theta है, तो साइन की वैल्यू आ रही है चार और कोस की वैल्यू आ रही है तीन। तो साइन की जगह आप चार रख सकते हो, कोस की जगह थ्री रख सकते हो, साइन की जगह चार, कोस की जगह थ्री, ठीक। इससे सोल्व हो जाएगा। तीन से करेंगे तीन चौक बारह प्लस दो तिया छः, फिर तीन चौक बारह माइनस दो तिया छः, तो बारह और छः कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। बारह माइनस छः छः हो जाएगा, छः से करेंगे छः तिया अट्ठारह यानी कि तीन हो जाएगा। तो थ्री पॉइंट जीरो यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा दोस्तों वो बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। <clears throat> Clear है क्या? तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं, बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, इजी वे में आप लोगों का आंसर जो है वो बन जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। लिखा हुआ है five tan theta is equal to four हो तो five sine theta minus three cos theta, five sine theta plus two cos theta बराबर क्या हो जाएगा। आप लोग आंसर करिएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है दोस्तों। ठीक, बड़ा आसान है, मैंने बताया है आप लोगों को कि साइन की वैल्यू आप रख सकते हैं। ठीक है, बहुत ईजी है, बस आपको ये पता चल गया है कि tan theta is equal to क्या होता है, tan theta is equal to होता है साइन थीटा अपॉन में कोस थीटा। मतलब टेन थीटा बराबर दिया हो तो वो साइन की और कोस की वैल्यू है। ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा और बड़ी इजी वे में आप लोगों का आंसर बन जाएगा। ठीक है, कोशिश करिएगा क्या आंसर आप लोगों का आ रहा है। ठीक है, तो देखो ये पता चल गया है, है ना, कि आपको ये पता है कि ये जो फाइव है ये इनटू में है तो ये बराबर के इधर बटे में चला जाएगा। तो यहां से पता चल रहा है कि साइन की वैल्यू क्या है, चार है, और कोस की वैल्यू क्या है, पांच है। तो दोनों की वैल्यू आ गई। अब साइन की जगह चार रख देंगे, साइन की जगह चार रख देंगे और कोस की जगह पांच रख देंगे। फिर साइन की जगह चार, कोस की जगह पांच, तो पांच चौक बीस, बीस माइनस तीन पंजे पंद्रह बटे में पांच चौक बीस, बीस दो पंजे दस, तो प्लस का दस, बीस में से पंद्रह गया तो पांच है ना, बीस और दस कितना होता है तीस, तो पांच बटे तीस को अगर सोल्व करें, पांच एकम पांच, पांच छंग तीस, तो एक बटा छह आ रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आप लोगों का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो आ रहा है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों। बोलो क्लियर है क्या? तो बड़ा ही आसान है, सिंपल है, आप लोग कर सकते हैं। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिएगा क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा। लिखा हुआ है sine theta is equal to one है, cos theta is equal to root three है, तो आपको बताना है root three tan theta plus one is equal to क्या हो जाएगा। रूट थ्री हो जाएगा, वन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, या वन हो जाएगा, या टू हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन, अभी जो हम लोगों ने इससे पहले सीखा उसी पर बेस्ड, अभी जो हमने इससे पहले सीखा उसी पर बेस्ड है ये, है ना। आप बड़ी इजी वे में निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए चलो चेक करना फटाफट से क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा दोस्तों, ठीक है। देखो बड़ा इजी है कि साइन की वैल्यू ये है, कोस की वैल्यू है, तो अगर साइन और कोस की वैल्यू होती है तो मैं टेन की वैल्यू पता कर सकता हूँ। साइन और कोस की वैल्यू पता होती है तो सॉरी टेन की वैल्यू मैं पता कर सकता हूँ। तो टेन थीटा क्या होता है, साइन थीटा अपॉन में कोस थीटा। तो साइन की वैल्यू पता है वन और कोस की वैल्यू पता है रूट थ्री, तो मतलब साइन थीटा कोस थीटा लिखूंगा तो ये टेन थीटा के बराबर है। तो रूट थ्री रूट थ्री ये लिखा हुआ है, इनटू है टेन थीटा, टेन थीटा की जगह मैं लिखूंगा वन अपॉन रूट थ्री और प्लस में क्या लगा हुआ है, वन लगा हुआ है। तो आप रूट थ्री रूट थ्री काट देंगे तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। यानी कि इसका बिल्कुल सही जवाब जो बनेगा दोस्तों वो बनेगा आपका टू, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो बनेगा वो बिल्कुल सही बनेगा। क्लियर है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है ना, इसमें तो ऑप्शन भी नहीं है, बहुत इजी है। यदि टेन थीटा बराबर वन अपॉन रूट इलेवन हो तो केवल आपको बताना है साइन थीटा बराबर क्या होगा। अब ये गलती नहीं करना है कि टेन थीटा बराबर तो साइन अपॉन कोस होता है तो साइन थीटा की वैल्यू वन बता दूं, ये नहीं होता है। ये कब होता है, जब आपको साइन कोस दिया हो, है ना, और बटे में भी साइन कोस हो, तब आप लोग साइन और कोस की वैल्यू पुट कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। आप यूं नहीं बता सकते कि टेन थीटा होता है साइन अपॉन कोस तो मैं साइन थीटा की वन बता दूं, अरे नहीं नहीं बाबू गलत हो जाएगा, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, इतनी सावधानी आपको रखना पड़ेगी, ठीक है। तो वैसे ये आपको पता है लाल बटे कक्का, एक मिनट आगे चला गया, एक मिनट, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया है, पिछले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, अठारहवां क्वेश्चन हम लोग कर रहे थे, देखिएगा, है ना। तो यहाँ मैं बता रहा था कि लाल बटे कक्का में आपको पता है, लाल बटे कक्का में ये सब मान आपको पता है कि ये जो होता है फर्स्ट वाला ये साइन थीटा होता है, ये आपका कोस थीटा, ये आपका टेन थीटा। तो टेन थीटा आपका लंब बटे आधार, यानी कि अगर आप राइट ट्रायंगल बनाए, लंब यानी कि एक, आधार है आपका रूट इलेवन, तो कर्ण आप बता सकते हैं, कर्ण क्या होता है, आपको पता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो कर्ण का स्क्वायर नहीं पता अभी, लेकिन आधार का स्क्वायर यानी कि रूट इलेवन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, तो रूट इलेवन का स्क्वायर होता है इलेवन, ठीक है, इलेवन प्लस वन यानी कि ट्वेल्व। तो आपका क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर ट्वेल्व है तो एक्स बराबर रूट ट्वेल्व हो जाएगा। इसलिए साइन थीटा अगर चाहिए तो साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, यानी कि वन अपॉन रूट ट्वेल्व आपका आंसर बन जाएगा। क्या आंसर बन जाएगा, रूट ट्वेल्व आपका आंसर बन जाएगा, वन अपॉन रूट ट्वेल्व। इसका बिल्कुल आसानी से आंसर आप लोग कर लेंगे। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आप लोग देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। नाइनटीन लिखा हुआ है साइन थीटा बराबर ए अपॉन अंडर रूट में A square plus B square है, तो tan theta plus cos theta cot theta, tan theta plus cot theta बराबर कितना होगा, बी का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर अपॉन ए बी, या फिर ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर अपॉन ए बी, या फिर ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर अपॉन ए बी, या फिर ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर फिर अपॉन में ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। तो आप लोग सोल्व करिएगा, क्या आंसर आप लोगों का बनेगा। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने जैसा, ठीक है। इसका आप लोग आंसर करिएगा। क्या हर बार देखो मान नहीं देगा, जैसे बहुत सारे क्वेश्चन में क्या होता है, न्यूमेरिकल डाटा आपको मिल जाता है पाँच सात इस तरीके से, कई बार वो ए बी सी डी या आपके वेरिएबल्स से खेलता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है, आप लोग ध्यान दीजिएगा कैसे इसको करना है, ठीक है। एक मिनट का समय भी है आप लोगों के पास, जितने भी दोस्त देख रहे हैं कोशिश करिएगा। आपको वो तो पता, पता है कि साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है, ठीक है। तो लंब की वैल्यू ये है, कर्ण आपका ये है, ठीक है। तो आपको आधार निकाल लेना है ताकि आप टेन थीटा और कोट थीटा की वैल्यू जो है वो रख पाए, ठीक है। करिएगा कोशिश, आंसर करिएगा क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। चलिए, है ना, इससे पहले वाली क्लास अगर किसी ने नहीं देखी है तो फिर ये बिल्कुल भी चीजें समझ में नहीं आएगी, है ना। तो क्लास नंबर वन जरूर देखिएगा, इससे ऊपर अपलोड है, है ना। फिर ये क्लास टू देखिएगा ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो, ठीक है। चलिए देखो बड़ा इजी है, यहाँ पर ध्यान देंगे हम कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, उसमें मुझे पता है साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण, यानी कि लंब की वैल्यू ए है और कर्ण दे रखा है अंडर रूट में A square plus B square. तो मैं आधार निकाल सकता हूं क्या? बिल्कुल, आधार की वैल्यू मुझे निकालना होगी। तो यहाँ आधार की वैल्यू मैं निकालूंगा पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि कर्ण का स्क्वायर, यानी कि ये जो कर्ण है इसका स्क्वायर बराबर बराबर आधार का स्क्वायर और लंब का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर। तो अगर आप देखें यहाँ पर, है ना, तो अगर ये स्क्वायर से ये अंडर रूट कट जाता है, स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा, मतलब इधर बचेगा A square plus B square, और इधर आपका है आधार का स्क्वायर plus a का स्क्वायर। अब ये जो आधार का स्क्वायर चाहिए इसलिए प्लस का ए का जो स्क्वायर है वो इधर आकर के माइनस का ए का स्क्वायर हो जाएगा। इधर आपका पहले से a square minus a square plus b square है और ये जो प्लस का ए स्क्वायर है इधर आकर के माइनस का ए स्क्वायर हो जाएगा, तो आपका आधार का स्क्वायर उधर बचा हुआ रहेगा। तो माइनस के ए स्क्वायर से प्लस का ए स्क्वायर खत्म, मतलब बचा आधार का स्क्वायर बराबर बी का स्क्वायर। तो आधार क्या हो जाएगा, अगर आधार का स्क्वायर बी का स्क्वायर है तो आधार बराबर हो जाएगा बी, यानी कि इस आधार की जगह इस आधार की जगह आप लोग लिख सकते हैं, इस आधार की जगह अब आपको पता चल गया है कि आधार की वैल्यू क्या है, बी है। अब मुझे जो चाहिए वो tan theta plus cot theta चाहिए। टेन थीटा क्या होता है, अगर लाल बटे कक्का में चलूं तो लाल बटे कक्का में टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, लंब ये आधार ये, तो यहां पर टेन थीटा की जगह मैं लिखूंगा, टेन थीटा को यहां सोल्व करूंगा तो लिखूंगा ए बटा बी, ठीक है। और जो कोट होता है, कोट जो होता है वो टेन का उल्टा होता है। ये अगर टेन है तो टेन का उल्टा कोट होता है आधार बटे लंब, यानी कि ए बटा बी का उल्टा बी बटा ए। अब कुछ नहीं करना है, ए बी का एल सी एम लेंगे तो ए और बी का एल सी एम होगा ए बी, बी का इसमें भाग लगेगा बी में बचेगा ए, ए का ऊपर गुणा होगा तो ए स्क्वायर प्लस ए का इधर भाग लगेगा तो ए से ए कट गया बचा बी, बी का ऊपर बी में गुणा होगा तो बी का स्क्वायर। तो आंसर जो मेरा बना tan theta plus cot theta का वो बना a square plus b square upon a b. तो आपको कहाँ दिख रहा है ये ऑप्शन में, तो a square plus b square upon a b दिख रहा है मुझे बी वाले ऑप्शन में। तो मेरा जो करेक्ट आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी। बोलो क्लियर है यहां तक? तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं, बहुत ही इजी है, ठीक है, है ना, क्योंकि क्लास नंबर वन में हमने यही सीखा है। क्लास नंबर वन में कुछ नहीं किया है, TRIGONOMETRY के रेशो सीखे हैं, साइन कोस टेन, है ना, आपका कोट सेक कोसेक, ये हमने सीखा है। फिर इससे अगली जो क्लास होगी उसमें कुछ इसके बाकी के क्वेश्चन करेंगे, प्लस हम लोग टेबल बनाना सीखेंगे, है ना, कि टेबल कैसे बनाते हैं। फिर हम लोग जो है आपकी स्टैंडर्ड आइडेंटिटी सीखेंगे कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन है, है ना, वो कैसे है, उस पे क्वेश्चन कैसे बनते हैं, हर चीज पे क्वेश्चन जरूर करेंगे। जैसे हम लोगों ने रेशो सीखे, हम लोगों ने ये सीखा कि साइन थीटा को हम लोग कहते हैं लंब बटे कर्ण, या फिर आप लोग अगर उसमें बोले तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ये कहते हैं। तो इस पे क्वेश्चन कैसे बनते हैं, इस पे क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो हम लोग कर रहे हैं। जैसे उन्नीस क्वेश्चन हम लोगों ने इस पे बेस्ड कर लिए हैं, रेशो बेस्ड, और अभी अब तो पच्चीस तक क्वेश्चन करेंगे, जो हाई लेवल के क्वेश्चन है वो अगले वीडियो में हम लोग करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों के एग्जाम में रिलेटेड अगर इस पे क्वेश्चन बनता है तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन रखते हैं, ठीक है।
फिर इससे आगे क्वेश्चन हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, है ना। बीस क्वेश्चन आज के लिए बहुत है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, टेन थीटा बराबर रूट थ्री अपॉन टू है, तो sine theta plus cos theta आपका क्या हो जाएगा। अब ये गलती आप मत करना, जैसे हम लोग पिछले क्वेश्चन में मैंने बता दिया था ना कि टेन जो होता है साइन अपॉन कोस होता है, तो साइन की वैल्यू आप रूट तीन रख दो और कोस की वैल्यू दो रख दो। ये गलती मत करना। ये कब करना है, जब बटे में भी साइन थीटा कोस थीटा हो, साइन थीटा और कोस थीटा बटे में हो, तब आप साइन की वैल्यू रूट थ्री रख सकते हो, कोस की टू रख सकते हो, अदरवाइज आप नहीं रख सकते। जब तक बटे में ना हो आप ये वैल्यू नहीं रख सकते, ठीक। तो ये आप लोगों को ध्यान जरूर रखना है, है ना, इतनी होशियारी नहीं करना है, ठीक है, है ना। कि टेन होता है साइन अपॉन कोस, तो साइन की जगह रूट तीन, कोस की जगह टू, बात खत्म, ऐसे नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। चलिए क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करिएगा आंसर लाइएगा। देखो वैसे तो मेरे को ये पता है कि जो आपका <clears throat> tan theta होता है वो आप लोगों का लंब बटे आधार होता है। मतलब अगर मैं राइट एंगल ट्रायंगल बनाऊं तो इसमें लंब यानी कि ये रूट तीन है और आधार कितना है, दो है। अब इसको एक मत कर देना आप, है ना। जल्दबाजी में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि रूट तीन आता है, दो आता है तो एक आता है, लेकिन दो यहाँ आता है तब यहाँ एक आता है। यहाँ क्या आएगा वो आप आराम से करिए, उसको आप मानिएगा एक्स, और आपको पता है कि कर्ण का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर बराबर होता है रूट तीन के स्क्वायर प्लस दो के स्क्वायर के बराबर, ठीक है। तो रूट तीन का स्क्वायर तीन होता है, लेकिन दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, तो आपका सात आ रहा है। एक्स स्क्वायर बराबर क्या आ रहा है, सात, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, रूट सात, यानी कि आपका जो कर्ण है वो क्या है, रूट सात है। अब आप निकाल सकते हैं कि भैया साइन थीटा की वैल्यू चाहिए, तो साइन थीटा की जो वैल्यू होती है वो होती है लंब बटे कर्ण, यानी कि रूट तीन अपॉन रूट सात प्लस कोस थीटा की जो वैल्यू होती है आधार बटे कर्ण होता है, तो आधार है दो और कर्ण है रूट सात। आप रूट सात का एल सी एम लेंगे तो ये रूट सात रहेगा, ठीक है, और ये आपका रूट तीन प्लस दो ऊपर हो जाएगा, रूट तीन प्लस दो हो जाएगा, ठीक। इस तरीके से आप लोग करेंगे तो इसमें रूट नहीं है, है ना, तो इसमें रूट नहीं है, इसका मतलब आपका नन ऑफ this इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो आप लोगों का बनेगा वो बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। बोलो क्लियर है यहाँ तक? इस तरीके से आप लोगों को करना है, ठीक है। यहाँ तक हम लोग रखते हैं, इसके आगे के जो वीडियो है उसके उसमें हम लोग नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन करेंगे। अगले जो इससे आगे के क्वेश्चन आ रहे हैं वो हम लोग अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है। चलिए thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसके अगले वीडियो में, ताकि इसके आगे क्वेश्चन प्लस हम लोग उसमें टेबल बनाना सीखेंगे, अगली टाइप हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए thank you so much, धन्यवाद।